जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज है नवरात्र का सातवां दिन और नवरात्र के सातवें दिन माँ कालरात्रि की पूजा की जाती है। माँ कालरात्रि माँ दुर्गा के सातवां स्वरूप है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि आज आप माँ कालरात्रि की पूजा कैसे करेंगे, पूजा की विधि बताएंगे, कौन से मंत्रों का जाप करना चाहिए, माँ कालरात्रि का प्रिय फूल कौन सा है, कौन सा फूल माँ कालरात्रि को अर्पित करना चाहिए, भोग में क्या लगाना चाहिए तथा उनका पसंदीदा रंग कौन सा है, आप किस रंग के वस्त्र पहनकर माँ कालरात्रि की पूजा करें। साथ ही साथ हम माँ कालरात्रि की पूजा की व्रत की कथा भी बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। माँ दुर्गा का सप्तम स्वरूप माँ कालरात्रि देवी का है। माँ कालरात्रि का स्वरूप देखने में अत्यंत भयानक है। इनका वर्ण अंधकार की भांति काला और केस बिखरे हैं। माँ कालरात्रि के तीन नेत्र ब्रह्मांड की तरह विशाल व गोल हैं, जिसमें से बिजली की भांति किरणें निकलती रहती है। माँ का यह भय उत्पन्न करने वाला स्वरूप केवल पापियों का नाश करने के लिए है, भले लोगों के लिए नहीं। कहा जाता है कि माँ कालरात्रि की पूजा करने से काल का नाश होता है। माँ के इस स्वरूप को वीरता और साहस का प्रतीक माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि माँ कालरात्रि की कृपा से भक्त हमेशा भय मुक्त रहता है, उसे अग्नि, जल, शत्रु आदि किसी का भी भय नहीं होता। नवरात्रि के सातवें दिन जैसे नित्य आप नवरात्रि में पूजा करते आ रहे हैं, वैसे ही सुबह स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इस दिन आप नीले रंग के वस्त्र धारण करें तो ज़्यादा हुआ, क्योंकि माँ कालरात्रि का पसंदीदा रंग नीला रंग है। फिर माँ कालरात्रि की विधि विधान से पूजा अर्चना करें। देवी को अक्षत, धूप, गंध, रात रानी के पुष्प और कृष्ण कमल का फूल अर्पित करें, क्योंकि इनको नीला फूल ज़्यादा पसंद है। इनका पसंदीदा रंग नीला है तो नीले पुष्प अर्पित करें। गुड़ का नैवेद्य लगाएं तथा विधि पूर्वक पूजा करें। आप दुर्गा चालीसा का पाठ करते हैं तो पाठ करें, दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं तो पाठ करें, उसके बाद दुर्गा माँ की आरती करें। इस दिन ब्राह्मणों को दान अवश्य देना चाहिए। ऐसा करने से आकस्मिक संकटों से आपकी रक्षा होगी। माल माँ कालरात्रि की आरती और पूजा के समय अपने सिर को खुला ना रखें। पूजा के समय सिर पर साफ रुमाल आदि अवश्य रखना चाहिए। इसके अलावा सप्तमी के दिन रात में विशेष विधान के साथ देवी की पूजा की जाती है, जो तंत्र साधना वाले व्यक्ति होते हैं।
माँ कालरात्रि की कथा क्या है? तो कालरात्रि को काली का ही रूप माना जाता है। काली माँ इस कलयुग में प्रत्यक्ष फल देने वाली है। काली, भैरव तथा हनुमान जी ही ऐसी देवी व देवता हैं जो शीघ्र ही जागृत होकर भक्त को मनोवांछित फल देते हैं। काली के नाम व रूप अनेक हैं, किंतु लोगों की सुविधा व जानकारी के लिए इन्हें भद्रकाली, दक्षिण काली, मातृकाली व महाकाली भी कहा जाता है। दुर्गा सप्तशती में महिषासुर के वध के समय माँ भद्रकाली की कथा का वर्णन मिलता है कि युद्ध के समय महाभयानक दैत्य समूह देवी को रणभूमि में आते देखकर उनके ऊपर ऐसे बाणों की वर्षा करने लगा जैसे बादल मेरुगिरी के शिखर पर पानी की धार की वर्षा हो रही हो। तब देवी ने अपने बाणों से उस बाण समूह को अनायास ही काट कर उसके घोड़े और सारथियों को भी मार डाला। साथ ही उसके धनुष तथा अत्यंत ऊंची ध्वजा को भी तत्काल काट गिराया। धनुष कट जाने पर उसके अंगों को अपने बाणों से विंध डाला और भद्रकाली ने शूल का प्रहार किया। उसके उससे राक्षस के शूल के सैकड़ों टुकड़े हो गए। वह महादैत्य प्राणों से हाथ धो बैठा। माँ कालरात्रि की पूजा के समय कौन से मंत्र का जाप करना है वो मैं स्क्रीन पे दे दे रही हूँ, आप उसे देख लें। इसके अलावा माँ कालरात्रि का मंत्र या देवी सर्वभूतेषु maa kalratri रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। तो दोस्तों, सप्तमी तिथि पर इस प्रकार आप माँ कालरात्रि की पूजा कर माँ कालरात्रि को प्रसन्न कर सकते हैं। सप्तमी तिथि का चूंकि बहुत ज़्यादा महत्व है, क्योंकि इस दिन माँ की आंखें खुलती है। दुर्गा पूजा में सप्तमी तिथि का काफ़ी महत्व बताया गया है। इस दिन से भक्तजनों के लिए देवी माँ का दरवाज़ा खुल जाता है और भक्तगण पूजा स्थलों पर देवी के दर्शन हेतु पूजा स्थल पर जुटने लगते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.